नमस्ते standard fifth subject Hindi chapter number twelve दुमदुमा गांव के बच्चे। स्टूडेंट्स लास्ट टाइम हमने ये जो चैप्टर है दुमदुमा गांव के बच्चों की कहानी है, उस कहानी को हमने अच्छे से समझा था और उस कहानी में हमने समझा था कि अगर हम मेहनत और परिश्रम के साथ अपनी बुद्धिमत्ता का भी सही से उपयोग करें तो कोई भी मुसीबत क्यों ना आए, उसका सामना हम सब लोग बड़ी ही सफलता के साथ कर सकते हैं और बड़ी ही आसानी से सभी मुसीबतों का हल मिल सकता है। ठीक है ना? उसके बाद हमने जो इस पाठ को लेकर शब्दार्थ है, वो शब्दार्थ भी हमने अच्छे से समझे थे और हमारी नोटबुक में लिखे थे। आज हम सीखेंगे दुमदुमा गांव के बच्चे की कहानी का स्वाध्याय। स्वाध्याय में इस कहानी के आधार पर कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। उन प्रश्नों के उत्तर हम देने का प्रयास करेंगे और हमारी नोटबुक में लिखेंगे। तो देखिए, आपकी टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 85 पर है स्वाध्याय। स्वाध्याय में प्रश्न नंबर एक है, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। इसमें पहला प्रश्न है, दुमदुमा गांव की क्या समस्या थी? दुमदुमा गांव की क्या समस्या थी? उत्तर है, दुमदुमा गांव में हमेशा पानी की कमी रहती थी। दुमदुमा गांव की यह समस्या थी। दुमदुमा गांव में हमेशा पानी की कमी रहती थी। दुमदुमा गांव की यह समस्या थी। दूसरा प्रश्न, पानी की कमी के कारण बच्चे क्या क्या नहीं कर पाते थे? पानी की कमी के कारण बच्चे क्या क्या नहीं कर पाते थे? उत्तर है, पानी की कमी के कारण बच्चे पानी में खेल या तैर नहीं पाते थे। पानी की कमी के कारण बच्चे पानी में खेल या तैर नहीं पाते थे। प्रश्न नंबर तीन, रजिया ने पानी की कमी दूर करने के लिए क्या उपाय बताया? रजिया ने पानी की कमी दूर करने के लिए क्या उपाय बताया? उत्तर है, रजिया ने पानी की कमी दूर करने के लिए एक बड़ा सा गड्ढा खोदने के लिए कहा। रजिया ने पानी की कमी दूर करने के लिए एक बड़ा सा गड्ढा खोदने के लिए कहा।
चौथा प्रश्न, जमीन खोदने के लिए बच्चे कौन कौन से साधन लाए? जमीन खोदने के लिए बच्चे कौन कौन से साधन लाए? उत्तर है, जमीन खोदने के लिए बच्चे फावड़े, कड़ाही, कुड़ाले और तसले लाए। जमीन खोदने के लिए बच्चे फावड़े, कड़ाही, कुड़ाले और तसले लाए। पांचवा प्रश्न, तालाब में बरसात का पानी भरने से दुमदुमा गांव को क्या फायदा हुआ? तालाब में बरसात का पानी भरने से दुमदुमा गांव को क्या फायदा हुआ? उत्तर है, तालाब में बरसात का पानी भरने से दुमदुमा गांव को बहुत फायदा हुआ। खेतों की सिंचाई हुई और खेतों में मक्का और धान बड़ी मात्रा में लहलहाने लगे। तालाब में बरसात का पानी भरने से दुमदुमा गांव को बहुत फायदा हुआ। खेतों की सिंचाई हुई और खेतों में मक्का और धान बड़ी मात्रा में लहलहाने लगे। स्टूडेंट्स, अब देखिए आपकी टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 86 पर प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित वाक्य कौन कहता है? यानी कि यह वाक्य है वो कौन बोलता है, उसका नाम हमें यहाँ पर लिखना है। इसमें पहला वाक्य है, मैं बादलों से प्रार्थना करूँगा रोज बरसो। यह वाक्य है ये बिल्लू कहता है। मैं बादलों से प्रार्थना करूँगा रोज बरसो, यह वाक्य बिल्लू कहता है। दूसरा वाक्य, बादल रोज कैसे बरस सकते हैं? यह वाक्य महिमा कहती है। बादल रोज कैसे बरस सकते हैं? यह वाक्य महिमा कहती है। तीसरा वाक्य, क्यों न एक बड़ा सा गड्ढा खोदे जिसमें बारिश का खूब सारा पानी भर जाए। यह वाक्य रजिया कहती है। क्यों ना एक बड़ा सा गड्ढा खोदे जिसमें बारिश का खूब सारा पानी भर जाए। यह वाक्य रजिया कहती है। तो इस तरह ये वाक्य कौन बोलता है यह हमें लिखना है। अब देखिए प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखिए। ये जो शब्द दिए गए हैं उनको हमें शब्दकोश के आधार पर क्रम में लिखने हैं। पहला शब्द है दुमदुमा, बादल, कहाड़ी, छपाछप और लहलहाए।
अब हम इन सभी शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखेंगे। उत्तर में कहा सॉरी कड़ाही, छपाछप, दुमदुमा, बादल और लहलहाए। कड़ाही, छपाछप, दुमदुमा, बादल और लहलहाए। इस तरह हम सभी शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखेंगे। अब देखिए प्रश्न नंबर चार, गुजराती में अनुवाद कीजिए। तो स्टूडेंट्स, हमें पता ही है कि यहाँ पर हम गुजराती में नहीं, लेकिन हम इंग्लिश में इन सभी सेंटेंस को ट्रांसलेट करेंगे। यानी कि जो यहाँ पर हिंदी वाक्य दिए गए हैं, इसका हम अंग्रेजी में ट्रांसलेट करेंगे और लिखेंगे। पहला सेंटेंस है, बच्चे पानी में खेलना चाहते थे। बच्चे पानी में खेलना चाहते थे। इसका हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे और लिखेंगे, Children wanted to play in water. Children wanted to play in water. दूसरा वाक्य है, पानी से खेतों की सिंचाई होती है। पानी से खेतों की सिंचाई होती है। The fields are irrigated with water. The fields are irrigated with water. तीसरा वाक्य है, बारिश के पानी से तालाब में पानी भरा। बारिश के पानी से तालाब में पानी भरा। Water filled in the pond with rain water. Water filled in the pond with rain water. चौथा वाक्य है, बच्चों ने पानी की कमी दूर करने की सोची। बच्चों ने पानी की कमी दूर करने की सोची। Children thought of removing water scarcity. Children thought of removing water scarcity. पांचवा वाक्य है, एक दिन बच्चे खेल के मैदान में इकट्ठे हुए। एक दिन बच्चे खेल के मैदान में इकट्ठे हुए। One day children gathered in the playground. One day children gathered in the playground. Okay, तो इस तरह हम जो यहाँ पर हिंदी वाक्य दिए गए हैं इसका अंग्रेजी में ट्रांसलेट करेंगे और लिखेंगे। अब देखिए प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित शब्दों में से कोष्ठक में दिए गए शब्दों के समानार्थी शब्द लिखिए। यानी कि यहाँ पर जो कोष्ठक में शब्द दिए गए हैं प्रार्थना, उपाय, पानी, बारिश और परेशान। इन सभी के हमें समानार्थी शब्द लिखने हैं। तो प्रार्थना शब्द है, इसके समानार्थी शब्द होंगे उपासना और स्तुति। उपासना और स्तुति। उसके बाद है उपाय शब्द। उपाय का समानार्थी शब्द होगा युक्ति और तरकीब। युक्ति और तरकीब। उसके बाद है पानी। पानी शब्द का समानार्थी शब्द होगा वारी या फिर नीर। वारी और नीर। उसके बाद शब्द है बारिश। बारिश के समानार्थी शब्द होंगे वर्षा और बरसात। वर्षा और बरसात। और लास्ट में है परेशान शब्द। परेशान शब्द का समानार्थी शब्द होगा दुखी और व्याकुल। दुखी और व्याकुल। ओके, तो इस तरह हम कोष्टक में समानार्थी शब्द ऊपर के कोष्टक में से ढूंढकर शब्द लिखेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर जो हमारा चैप्टर नंबर ट्वेल्व है दुमदुमा गांव के बच्चे, ये समाप्त होता है। और स्टूडेंट्स, आपको इस चैप्टर के शब्दार्थ और जो स्वाध्याय के प्रश्न उत्तर है वो आपको सुंदर अक्षरों के साथ अपने नोटबुक में लिख लेना है। Okay, thank you.